हेलो फ्रेंड्स, मैं रश्मि स्वागत करती हूँ मेरे YouTube channel Vastu Sapne Aur Bhavishya में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे sapne mein pasta या मेक्रोनी को विभिन्न अवस्थाओं में देखने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे Channel पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। sapne mein pasta या मेक्रोनी dekhna भविष्य में किसी शुभ समाचार के आने, आनंद की प्राप्ति, नए मित्रों के बनने, धन की बचत करने, खुशी और अवसरों के मिलने का सूचक होता है। साथ ही यह सपना ये भी बताता है कि आप वर्तमान में किसी गैर जरूरी चीज पर अपना समय व्यर्थ कर रहे हैं। सपने में कच्चा पास्ता या कच्ची मेक्रोनी dekhna बताता है कि आपको अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए या अपने उद्देश्य को पूरा करने के लिए थोड़े समय का इंतजार करना पड़ेगा। सपने में अपने आप को पास्ता खाते हुए देखना अच्छे समय के आने, अच्छे समाचार के प्राप्त होने, प्रसन्नता और जीवन में आने वाले अवसरों का सूचक होता है। इसी क्रम में यदि आप sapne mein pasta खाते हैं और वह आपको खाने में अच्छा नहीं लगता है या उसका स्वाद खराब है, तो यह सपना किसी परेशानी का हल नहीं मिलने या नई परेशानियों के जीवन में आने, हानि, परिश्रम के अनुसार परिणाम नहीं मिलने, निराशा, भावनात्मक रूप से दुखी होने और जीवन के कुछ पहलुओं के उलझने या नियंत्रण से बाहर जाने का सूचक होता है। यह सपना देखने पर आपको वर्तमान में अपने स्वास्थ्य पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। सपने में अपने आप को पास्ता या मेक्रोनी बनाते हुए देखना भविष्य में सही दिशा में कार्य करने, सुचारू रूप से जीवन के चलने और जिम्मेदारियों का सही ढंग से निर्वाह करने का प्रतीक होता है। साथ ही यह सपना बताता है कि आपको अपने कार्यों को करने के लिए अधिक ऊर्जा की भी आवश्यकता है। सपने में अपने आप को पास्ता खरीदते हुए देखना आने वाले समय में सपनों के पूरा होने, खुशी, इच्छा की पूर्ति या किसी ऐसे उद्देश्य की प्राप्ति का संकेत देता है जो आप बहुत दिनों से प्राप्त करना चाहते थे, परंतु यह सब प्राप्त करने के लिए आपको कठिन परिश्रम भी करना पड़ेगा। सपने में खराब या सड़ा हुआ पास्ता या मेक्रोनी dekhna किसी प्रकार की हानि होने, आर्थिक परेशानियों के आने, दुख या भावनात्मक रूप से परेशान होने की ओर इशारा करता है। sapne mein pasta गिरना अवसरों के हाथ से निकल जाने, नुकसान, परिश्रम के व्यर्थ जाने या जीवन में किसी महत्वपूर्ण चीज के खोने का सूचक होता है। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो please like, share and subscribe जरूर कीजिए।